जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे, न्यूज क्लिक पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
न्यूज क्लिक की स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। इस लिंक पर क्लिक कीजिए, ज्वाइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए। आपके सामने तीन विकल्प हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं बोल के लब आजाद हैं तेरे। मैं abhisar sharma और एक बार फिर मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आप लोग न्यूज क्लिक की सदस्यता ग्रहण करके हमारे हाथ मजबूत कर रहे हैं। और आज मैं आपके सामने दो विषय लेकर आया हूं। मुद्दा नंबर एक, दिल्ली की कड़कड़डूमा अदालत ने दिल्ली पुलिस को कड़ी फटकार लगाई है और कहा है कि आप दिल्ली दंगों में आरोपियों को क्यों बचा रहे हैं। और मुद्दा नंबर दो, भारत को नया स्वास्थ्य मंत्री तो मिल गया है, मगर उसमें और पिछले स्वास्थ्य मंत्री में कोई फर्क नहीं है। यह स्वास्थ्य मंत्री भी कोरोना को लेकर मिसमैनेजमेंट, टीकों को लेकर मिसमैनेजमेंट को लेकर राज्यों पर ही दोष मढ़ रहा है, यानी कि वही ढाक के तीन पात। अब ईश्वर ही हमें बचाए कि हम कोरोना की तीसरी लहर का कैसे सामना करने वाले हैं। उसकी चर्चा हम बाद में करेंगे, मगर सबसे पहले दिल्ली दंगों पर दिल्ली की कड़कड़डूमा अदालत का फैसला। दोस्तों, बहुत बड़ी बात कही है अदालत ने। अदालत ने कहा है कि पुलिस आरोपियों को बचा रही है और यही नहीं, उन्होंने दिल्ली पुलिस पर 25,000 का जुर्माना ठोका है। बहुत अहम बात कही यहां पर दिल्ली की कड़कड़डूमा अदालत ने कि दिल्ली आरोपियों को बचा रही है, मगर मुझे लगता है कि मामला इससे एक कदम आगे है और मैं आपको बताता हूं क्यों। क्योंकि दिल्ली दंगों की जमीन तैयार की थी भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेताओं ने। उन नेताओं के खिलाफ चार्जशीट बिल्कुल दाखिल नहीं की दिल्ली पुलिस ने, उनका जिक्र भी नहीं हुआ, उनसे शायद पूछताछ भी नहीं हुई। और मैं आपको उसकी तीन मिसालें देने वाला हूं। मैं दिल्ली की कड़कड़डूमा अदालत ने क्या कहा यह आपको बाद में बताऊंगा, मगर सबसे पहले इन तीन चेहरों से आपका परिचय कराना चाहूंगा। kapil mishra, मौजूदा सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर और प्रवेश साहिब सिंह जो कि पश्चिमी दिल्ली से सांसद है। सबसे पहले मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि देश में अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप आए हुए थे और यह आदमी पुलिस की मौजूदगी में धमका रहा था कि आज तो पुलिस है, कल हम फिर आएंगे और आप भी हमें नहीं रोक पाएंगे। उसके बाद क्या होता है, दिल्ली में दंगे शुरू हो जाते हैं और कम से कम 60 से 70 लोग उस दंगे में मारे जाते हैं। इस आदमी की बात सुनिए, बेहोश मिश्रा, बात सुनिए क्या कह रहा है ये।
मैं आप सबके बिहाफ पे ये बात कह रहा हूँ, ट्रंप के जाने तक तो हम शांति से जा रहे हैं, लेकिन उसके बाद हम आपकी भी नहीं सुनेंगे अगर रास्ते खाली नहीं हुए तो।
और विडंबना है कि इनके साथ एक पुलिस वाला खड़ा हुआ था। ये पुलिस वाला कुछ नहीं कह रहा था, चुपचाप वहां खड़ा हुआ था। और आप जानते हैं अब से कुछ दिनों पहले क्या हुआ, ये जो आईपीएस ऑफिसर है उसने केंद्र सरकार को एक खत लिखा कि दिल्ली दंगों के दौरान मैंने बहुत अच्छा काम किया था, केंद्र सरकार की बहुत अच्छी सेवा की थी, इसलिए मुझे प्रमोशन दिया जाए।
इस तरह से प्रमोशन चाहिए इनको। अब मिलिए अनुराग ठाकुर से। इन्हें हाल ही में इनाम मिला है, अब ये देश के सूचना और प्रसारण मंत्री हैं। और बात यहां नहीं रुकती, इन्हें तो इनाम मिल गया। आपकी स्क्रीन पर यह है प्रवेश साहिब सिंह। प्रवेश साहिब सिंह ने एक निहायत ही भड़काऊ बयान दिया था दिल्ली चुनावों के दौरान कि शाहीन बाग के लोग घर में घुसकर आपकी बेटियों और बहनों के साथ बलात्कार करेंगे। सुनिए,
ये लोग आपके घरों में घुसेंगे, आपकी बहन बेटियों को उठाएंगे, उनको रेप करेंगे, उनको मारेंगे। इसलिए आज समय है, कल मोदी जी नहीं आएंगे बचाने, कल अमित शाह जी नहीं आएंगे बचाने, आज समय है।
और इन तीनों बयानों के बाद क्या होता है, कम से कम जो बाकी के दो बयान थे अनुराग ठाकुर और प्रवेश साहिब सिंह के बयानों के बाद, इन दो चेहरों को देखिए, कपिल गुज्जर और राम भक्त गोपाल, ये दोनों बंदूक या पिस्तौल लेकर पहुंच जाते हैं जामिया और शाहीन बाग और वहां गोलियां चलाने लगते हैं। क्रोनोलॉजी को समझिए। जब दिल्ली की कड़कड़डूमा अदालत यह कह रही है कि दिल्ली पुलिस आरोपियों को बचा रही है तो इसकी जमीन बहुत बड़ी है। मैं आपको बतलाना चाहूंगा दोस्तों कि दिल्ली की अदालत ने दरअसल कहा क्या कल, आपके स्क्रीन पर। दिल्ली की कड़कड़डूमा कोर्ट ने दिल्ली पुलिस पर 25,000 रुपए का जुर्माना लगाया है। कोर्ट ने यह जुर्माना दिल्ली हिंसा 2020 के दौरान अपने कर्तव्यों का निर्वहन ठीक से ना कर पाने की वजह से लगाया है, यानी कि दिल्ली पुलिस हिंसा के दौरान अपना काम करने में विफल रही, इसी एवज में उस पर जुर्माना ठोका गया है। दरअसल पिछले साल फरवरी में दिल्ली में हिंसा भड़की थी। इस दौरान मोहम्मद नासिर की आंख में गोली लगी। वो पुलिस के पास अपनी शिकायत लेकर एफआईआर दर्ज कराने गया, लेकिन दिल्ली पुलिस ने नासिर की शिकायत दूसरी एफआईआर में जोड़ दिया। आपकी स्क्रीन पर यह है मोहम्मद नासिर। मोहम्मद नासिर ने कहा कि मुझ पर 7 लोगों ने हमला किया था जिसकी वजह से मेरी आंख चली गई थी, और आप इस फोटो में देख भी रहे हैं। इसमें एनडीटीवी की इस खबर के मुताबिक इसने भाजपा के पूर्व एमएलए नरेश गौड़ का नाम लिया था। नरेश गौड़ से मैं नहीं जानता हूं कि दिल्ली पुलिस ने कोई पूछताछ की या नहीं की, और यही वजह है कि दिल्ली की कड़कड़डूमा अदालत ने कहा कि आप आरोपियों को क्यों बचा रहे थे। क्या कहा उन्होंने? कोर्ट ने अपने आदेश में कहा है कि पूरा मामला देखने के बाद ऐसा लगता है कि दिल्ली पुलिस ही आरोपियों को बचा रही है। पुलिस ही आरोपियों को बचा रही है। इन तीन चेहरों पर गौर कीजिए, देवांगना कलिता, नताशा नरवाल और आसिफ इकबाल तन्हा, इन तीनों की रिहाई हाल ही में हो गई थी। इन पर बहुत कड़े कानूनों के अंतर्गत जेल में इन्हें बंद कर दिया गया था। देवांगना कलिता और नताशा नरवाल जब तिहाड़ जेल से रिहा हुई थी, इनके चेहरे पर यह मुस्कान देखिए दोस्तों, विश्वास नहीं हो रहा कि ये लोग पिछले एक साल से जेल के अंदर यातना भुगत रहे थे, क्योंकि इनके दिल में सच्चाई की आग थी, सच्चाई की ज्वाला थी। इसलिए कोई सरकार, कोई अदालत, कोई पुलिस इन्हें झुका नहीं पाई।
इस तरह से बेकसूरों को जेल भेजा जा रहा था। अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट गए ये लोग, सुप्रीम कोर्ट में कहा कि इनकी बेल को कैंसिल किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने बेल कैंसिल करने से मना कर दिया। हालांकि उन्होंने देवांगना कलिता, नताशा नरवाल और आसिफ इकबाल तन्हा को नोटिस जरूर जारी किया है उनके बयानों को लेकर। मैं आपको यहां क्या बतलाने का प्रयास कर रहा हूं? मैं आपको यही बतलाने का प्रयास कर रहा हूं कि देखिए, दिल्ली दंगों पर दिल्ली की कड़कड़डूमा अदालत ने जो फैसला सुनाया है वो बहुत ही बड़ा फैसला है। मैंने आपको बताया किस तरह से नेता भड़का रहे थे और युवा भड़क रहे थे, और अब वही स्क्रिप्ट जो है आगे भी दोहराई जा रही है। इस चेहरे पर गौर कीजिए, रामभक्त गोपाल, ये उस वक्त कथित तौर पर नाबालिग था जब इसने जामिया में गोली चलाई थी और एक छात्र घायल हो गया था। आज यही व्यक्ति हरियाणा में पहुंचकर भड़काऊ बयान देता है और उस सभा में यह शख्स सूरजपाल अमू, जो कि भाजपा का हरियाणा का प्रवक्ता है, वहां मौजूद होता है। ये लोग खुलेआम बयान देते हैं कि हमें मुसलमानों को मारने की अनुमति मिलनी चाहिए, खुलेआम। भारतीय जनता पार्टी इस तरह से इनामित करती है ऐसे दंगाइयों को, ऐसे भड़काऊ बयान देने वालों को। अनुराग ठाकुर ने क्या बयान दिया वो मैं आपको सुनवा चुका हूं। इन्हें सूचना और प्रसारण मंत्री बना दिया गया था। कपिल गुर्जर, जिसने शाहीन बाग में गोली चलाई थी, गाजियाबाद बीजेपी ने इसे पार्टी में शामिल कर लिया था। बाद में जब मीडिया में इसको लेकर बवाल हुआ, मीडिया नहीं, स्वतंत्र मीडिया में, <laughs> पालतू मीडिया या गोदी मीडिया नहीं, पालतू और गोदी मीडिया तो इन्हें हीरो बना देगा, तब जाकर भारतीय जनता पार्टी ने यू टर्न लिया था। मगर अब भी कपिल गुर्जर और रामभक्त गोपाल जैसे लोग कहीं ना कहीं भाजपा के प्रचार तंत्र और उस तंत्र से जुड़े हुए हैं। मैं यही तो समझना चाहता हूं क्या वजह है कि भाजपा इस तरह से दंगाइयों को, इस तरह से अराजकता फैलाने वाले लोगों को, इस तरह से समाज के अंदर भड़काऊ बयान देने वाले लोगों को इनामित करती है, उन्हें पुरस्कृत करती है। क्या इस सवाल का जवाब दिया जाना जरूरी नहीं है? और मैं उम्मीद करता हूं कि जब यह मामला अदालत में आगे बढ़ेगा तब दिल्ली की कड़कड़डूमा अदालत जो है इन मुद्दों पर भी गौर करेगी कि सत्ता पक्ष अपनी तरफ से क्या खेल खेल रही है। इस पर गौर किया जाना बहुत जरूरी है, क्योंकि मैं आपको बतलाना चाहता हूं दोस्तों, इस चेहरे पर गौर कीजिए, यति नरसिंहानंद सरस्वती, यह गाजियाबाद के किसी मंदिर का पुजारी है। यह आदमी लगातार भड़काऊ बयान दे रहा है दोस्तों, और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि ऐसे कई बयानात जो हैं उत्तर प्रदेश की पृष्ठभूमि में दिए जा रहे हैं। मकसद साफ है, क्योंकि देखिए हरियाणा में भी जो हुआ उसके भी तार कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए हैं। उसका भी मकसद है कि उत्तर प्रदेश के अंदर हिंदुओं और मुसलमानों में तनाव पैदा किया जाए, हिंदू को गोलबंद किया जाए और हिंदू आपके पक्ष में वोट डाल दे। इन्होंने हिंदू को भेड़ बकरी समझ लिया है और यह हम हिंदुओं के लिए शर्म की बात है कि कोई पॉलिटिकल पार्टी जहर के आधार पर, नफरत के आधार पर हमारा वोट हासिल कर सकती है।
तो मैं आपको बतलाने का जो प्रयास कर रहा था कि बिल्कुल वही स्क्रिप्ट जो हमने दिल्ली दंगों से पहले देखी थी, जिसमें तमाम नेता भड़काऊ बयान दे रहे थे, अब यही नेता, ये छोटे मोटे नेता लगातार ये बयान दे रहे हैं। उत्तर प्रदेश के चुनाव 7 या 8 महीने बचे हुए हैं, वही स्क्रिप्ट, वही क्रोनोलॉजी फॉलो की जा रही है, उसका अनुसरण किया जा रहा है। मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि इस देश के एक नागरिक होने के नाते क्या आपको इस बात की चिंता होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, या जो बात मैं आपसे कह रहा हूं ये सब कोरी बकवास है? मैं चाहूंगा कि मेरे इस बात पर आप टिप्पणी करें कमेंट सेक्शन में। मैं चाहूंगा कि आप मुझे समझाएं कि आप किस समाज का हिस्सा होना चाहते हैं। वो समाज जहां के नेता हमें बांटने वाले बयान दें, जहरीले बयान दें, समाज के अंदर ऐसे हालात पैदा करें जिसके चलते हमारे बुजुर्ग मां बाप, हमारे बच्चे वो खुद को दंगे भरे हालात में पाएं। दिल्ली इसकी एक बानगी है। दिल्ली के दंगों में सिर्फ मुसलमान नहीं मारे गए थे, हिंदू भी मारे गए थे। मैं वही तो समझना चाहता हूं कि आखिर उन दंगों के लिए मैं उन नेताओं को जिम्मेदार क्यों ना मानूं जो इस तरह के जहरीले बयान दे रहे थे। kapil mishra, इस पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं की गई, मुझे बताइए आप। वाकई दोस्तों, हैरत होती है जब समाज इस कदर नफरत में अंधा हो जाए। यह बतलाता है, मैं उन नेताओं को दोष नहीं देता हूं, उन नेताओं को लगता है कि उनके सर्वाइवल के लिए, उनके पॉलिटिकल सर्वाइवल के लिए वो सिर्फ ये जहर का प्रचार प्रसार कर सकते हैं। मगर आप जो समझदार हैं, आप क्या कर रहे हैं मुझे बताइए ना आप। तो एक तरह से कहा जा सकता है दोस्तों, हर जगह इनकी यही हालत है। दिल्ली दंगों पर दिल्ली की कड़कड़डूमा अदालत ने क्या क्या कहा मैंने आपको बताया। जैसा कि आप जानते हैं कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने इस बात की चेतावनी दी है कि कोरोना की तीसरी लहर आने वाली है। उन्होंने इस बात की भी चेतावनी दी है कि धार्मिक आयोजन ना किए जाएं, लोग पर्यटक स्थलों में भीड़ ना मचाएं। और कल ही सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला सुनाया और सुप्रीम कोर्ट के फैसले में बहुत साफ था कि आखिर उत्तर प्रदेश की जो सरकार है वो कांवड़ यात्रा क्यों जारी रखना चाहती है, खासकर तब जब उत्तराखंड की सरकार ने कांवड़ यात्रा पर रोक लगा दिया है। हम जबकि कोरोना की तीसरी लहर का सामना कर रहे हैं तो भारतीय जनता पार्टी के अंदर इतना असमंजस है। उत्तराखंड की सरकार उस पर बैन लगा देती है, मगर उत्तर प्रदेश की सरकार जो है उसे जारी रखती है राजनीतिक कारणों से। और देश को एक नया स्वास्थ्य मंत्री मिला है, आपकी स्क्रीन पर मनसुख मंडाविया। इनके बयान में और पहले के स्वास्थ्य मंत्री के बयान में कोई फर्क नहीं है। उसे समझने के लिए आपको मंजुल का यह कार्टून देखना पड़ेगा। यहां पर आप देख सकते हैं कि हर्षवर्धन जो है प्रधानमंत्री को शिकायत कर रहे हैं कि भाई मैंने भी तो यही कहा था जो मनसुख मंडाविया ने कहा, फिर आपने मुझे क्यों हटा दिया। दरअसल मनसुख मंडाविया ने यह कहा है कि वैक्सीन्स को लेकर जो इस वक्त संकट दिखाई दे रहा है कुछ राज्यों में, उसकी जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ राज्य सरकारों की है, क्योंकि उन्होंने वैक्सीन्स को लेकर मिसमैनेजमेंट किया है। क्या कहा है मनसुख मंडाविया ने आपके स्क्रीन्स पर।
अगर केंद्र पहले से ही अपनी तरफ से ये जानकारियां एडवांस में दे रही थी और इसके बावजूद भी हमें कुप्रबंधन और वैक्सीन लेने वालों की लंबी कतारें दिख रही हैं, तो यह बिल्कुल स्पष्ट है कि समस्या क्या है और इसकी वजह कौन है। मीडिया में भ्रम और चिंता पैदा करने वाले बयान देने वाले नेताओं को इस बात पर आत्मनिरीक्षण करने की जरूरत है कि क्या उन्होंने शासन प्रक्रिया वह उससे संबंधित जानकारियों से इतनी दूरी बना ली कि वैक्सीन आपूर्ति के संदर्भ में पहले से ही दी जा रही जानकारियों का उन्हें अता पता नहीं है। ये देखिए दोस्तों, एक बार फिर मंजुल का कार्टून देखिए, इसमें मनसुख मंडाविया वही बात कह रहे हैं और फिर बाद में हर्षवर्धन जो है बेचारे रोते हुए प्रधानमंत्री से कह रहे हैं कि भैया मैंने भी तो वही कहा था। अब हर्षवर्धन ने क्या कहा था जिन्हें हटा दिया गया था स्वास्थ्य मंत्री के पद से, मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं, अंग्रेजी में बयान है। Union Health Minister Dr. Harshvardhan on Thursday said several state politicians are making irresponsible statements regarding the vaccination against COVID-19, which is now centralized. यही बात मनसुख मंडाविया ने कहा था कि कई नेता और कई राज्य के नेता जो हैं वो गैर जिम्मेदाराना बयान दे रहे थे। आगे देखिए उन्होंने क्या कहा। Dismissing such criticism that despite the center now managing vaccination, there is a crunch, the health minister said that if there is any issue in any particular state, they need to better plan their drives. कोई फर्क नहीं है दोस्तों, वही बयान दोनों दे रहे थे। और मैं आपको बतलाना चाहता हूं, जब हर्षवर्धन को उनके पद से हटाया गया था तब पूरी गोदी मीडिया भेड़ चाल से हर्षवर्धन पर हमले बोलने लग गई थी। न्यूज लॉन्ड्री ने अपने कार्यक्रम में तमाम news चैनल्स के बयानों को बहुत खूबसूरती से क्लिप किया है, उसे असेंबल किया है। मैं चाहता हूं कि आप उनकी इस प्रस्तुति का ये छोटा सा अंश देखें।
देखिए, डॉक्टर हर्षवर्धन को लेकर ये कहा जा सकता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं इस कोविड काल के अंदर उनके परफॉर्मेंस से खुश नहीं थे।
There was public anger, if there was dissatisfaction, if there was feedback about certain ministers not being present with the people in the midst of a pandemic or in other situations, they have been held to account.
उन्होंने बयान इस तरह के दिए कि कोई कोरोना वायरस से चिंता होने की ज़रूरत नहीं है या फिर वैक्सीन लग जाएगी बहुत जल्दी से। जो हकीकत थी कहीं ना कहीं उससे वो डिनायल में थे। बहुत बड़ा गैप था वास्तविकता से और वो जो बयान दे रहे थे उससे, और किसी ना किसी पर तो गाज गिरनी ही थी।
दूसरी लहर में सरकार की बड़ी बदनामी हुई, दुनिया भर के लोगों ने न जाने क्या क्या लिखा, और उसके तुरंत बाद अगर स्वास्थ्य मंत्री को बदल दिया जाता है तो आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या संदेश है।
And there was genuine anger about the handling of COVID. I think the Prime Minister has actually acknowledged in a way that there were mistakes done.
देखा आपने, एक सा बयान। अब मैं news चैनल से एक सवाल पूछना चाहता हूं। अगर आपको लगता है कि हर्षवर्धन इतना बड़ा गुनाह कर रहे थे जैसा कि आप अब कह रहे हैं, तो यह बात आपने साल की शुरुआत से क्यों नहीं कही? और आप में यह बात कहने की हिम्मत क्यों नहीं हुई कि मोदी सरकार या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में हमने वैक्सीनेशन का पहला ऑर्डर जनवरी 2021 में दिया। अप्रैल 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह बयान दे दिया था। क्या बयान दिया था? कि हमने बगैर वैक्सीन्स के कोरोना पर जीत हासिल कर ली। तो फिर इसका ठीकरा सिर्फ हर्षवर्धन के सिर पर क्यों फोड़ा जाए? यकीनन उन्हें नौकरी से निकाला जाना, उनके पद से इस्तीफा दिलाया जाना जरूरी था। मगर हम ये ना भूलें कि वैक्सीनेशन को लेकर, कोरोना को लेकर तमाम जो चीजें हैं उसे प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस ही मैनेज कर रहा था। इसलिए क्या इसका दोष सिर्फ और सिर्फ हर्षवर्धन पर मढ़ा जा सकता था? और मैंने आपको बताया कि चाहे हर्षवर्धन हो या मनसुख मंडाविया, जो कि अब नए स्वास्थ्य मंत्री हैं, दोनों के बयानों में कोई फर्क नहीं है, बस चेहरा बदल दिया गया है। और यह इस देश का दुर्भाग्य है, क्योंकि हमारे सामने कोरोना की तीसरी लहर है। हमें बीजेपी यह नहीं बता पा रही है कि उत्तर प्रदेश के अंदर तो तुमने कांवड़ यात्रा जारी रखी है, मगर उत्तराखंड में तुमने क्यों पाबंदी लगा दी? और दोनों के कारण राजनीतिक ही हैं। खैर दोस्तों, हमारा मकसद न्यूज क्लिक में बोल खिलाफ आजाद है तेरे में आपके मुद्दे इसी तरह से उठाते रहना है, क्योंकि अगर हम ये मुद्दे नहीं उठाएंगे ना दोस्तों, तो आप हकीकत से रूबरू नहीं हो पाएंगे। और अगर आप हकीकत से रूबरू नहीं हो पाएंगे तो हमारा हाल वही होगा जो हमने कोरोना की दूसरी लहर में देखा था। abhisar sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।